नमस्कार साथियों साथियों बात करते हैं दुनिया के सबसे बड़े गुंडे की, यानी कि अमेरिका की। अमेरिका दो चीजें चाहता है, एक तो ये कि उसकी इकोनॉमी बनी रहे क्योंकि इकोनॉमिक सुपर पावर है, और दूसरा ये कि दुनिया में उसकी गुंडई हमेशा बरकरार रहे, सब उससे दब करके चलें। इस सिलसिले में जो जो उसके आड़े आ रहे थे उनको इसने निपटाने का या फंसाने का एक तरीका चुना है, जिसमें सबसे पहले इसने फंसाया है रशिया को। रशिया को 2022 में यूक्रेन के साथ युद्ध करवा के ऐसा अटकाया है कि रशिया वहां से बाहर नहीं निकल पा रहा। वो बात अलग है कि पुतिन ने उल्टा फंसा दिया अमेरिका को, लेकिन अमेरिका ने सोचा यही था कि रशिया को कुछ साल पीछे धकेल देंगे। अमेरिका ने यूक्रेन को उकसाया, उकसा करके इतना ज्यादा उकसा दिया, अमेरिका ने यूक्रेन को इतना ज्यादा उकसा दिया कि अरे हम तुम्हें नाटो में शामिल कर लेंगे, आ जाओ आ जाओ जल्दी आ जाओ, बस तुम अब आए कि कल आए कि अब आए। यूक्रेन को लगा कि हाँ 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 आना चाहिए आना चाहिए। इतना डर उसके अंदर बैठा दिया कि जल्दबाजी में उसके लीडर ने गलत डिसीजंस लिए और रशिया ने मौका पा करके यूक्रेन पर हमला कर दिया। रशिया को लगा कि यूक्रेन को दबा लेंगे, लेकिन रशिया उस वॉर में फंस गया। अमेरिका ने जो दूसरा बकरा पकड़ा है वो है ईरान। ईरान को फंसाने के लिए लगा हुआ है अमेरिका बहुत सालों से, लेकिन ईरान उसके जाल में फंस नहीं रहा है। हुआ क्या, अमेरिका चाहता है कि ईरान को भी किसी ना किसी वॉर में ऐसा उलझा दे कि ईरान अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम पर ज्यादा काम ना कर पाए, दूसरा उसकी इकोनॉमी पीछे चली जाए, तीसरा उसका ऑयल का एक्सपोर्ट बिल्कुल कम हो जाए और दुनिया के देशों के साथ उसके रिश्ते भी खराब हो जाएं। इस सिलसिले में अमेरिका ने अपने एजेंट यानी कि इसराइल से कहा कि भाई देखो ऐसा है कि हमास तुम पे कभी भी अटैक कर सकता है, जब भी हमास अटैक कर दे तो तुम कुछ मत करना, बुरी तरह से हमास के पीछे पड़ जाना, और इस तरह पीछे पड़ना कि ईरान को भी ये लगने लग जाए कि हो सकता है कि ईरान पर भी हमला हो जाए। कारण है जो हमास है उसे सपोर्ट करता है हिजबुल्लाह, यानी कि जो भी इसराइल के दुश्मन हैं वो हमास को सपोर्ट करेंगे। हिजबुल्लाह हो गया, लेबनान का एक ग्रुप है हिजबुल्लाह, वो शिया मिलिटेंट द्वारा बनाया गया है और शिया मिलिटेंट को सपोर्ट करता है ईरान। बात समझ में आ गई। ईरान का ही एक ग्रुप है जिसका नाम है हूती ग्रुप, ये यमन में बसा हुआ है, वहां पर डिस्टर्बेंस पैदा करता रहता है। तो ईरान के दो एजेंट हैं हिजबुल्लाह और हूती, ये दोनों ही इसराइल को पसंद नहीं करते। और अमेरिका को पता था कि अगर इसराइल का युद्ध स्टार्ट करवा दिया तो हूती और हिजबुल्लाह भी बीच में टकराएंगे, और अगर ये बीच में आएंगे तो कहीं ना कहीं ईरान पे भी दबाव पड़ेगा। तो पहली चाल तो ये थी, लेकिन इसराइल भी हमास के साथ फंस गया, ठीक उसी प्रकार से जैसे रशिया और यूक्रेन फंसे हुए हैं। अमेरिका ने सोचा यार कुछ और करते हैं। फिर अमेरिका ने जो रेड सी वाला इलाका है, रेड सी वाले इलाके में कुछ ना कुछ ऐसा डिस्टर्बेंस पैदा किया कि हूती वालों ने उस पर हमला कर दिया, उसके शिप्स पर हमला कर दिया। अमेरिका ने कहा कि देखो भाई ये हमला कर रहे हैं, दो चार को अमेरिका ने निपटा भी दिया। उसी हूती ग्रुप के कुछ मिलिटेंट्स ने इंडिया के शिप्स पर भी हमला कर दिया था गलती से अरेबियन सी में। फिर हमारे एस जयशंकर साहब गए ईरान और ईरान से कहा कि देखो भाई ईरान ऐसा है, तुम्हें जिससे जो करना है करो, हमारे शिप पर अटैक नहीं होना चाहिए, वरना हूती को छोड़ेंगे नहीं। ईरान ने कहा ठीक है। ईरान ने कहा लेकिन अगर एक बात बताओ, हमको ये यूएसए परेशान कर रहा है, उकसा रहा है, इसका क्या करें?
जयशंकर साहब ने कहा, भाई USA से तुम अपना जानो, हम नहीं जानते। ठीक है। ईरान ने कहा अच्छा एक बात बताइए, ये इधर से पाकिस्तान में जो बलूचिस्तान वाले हैं, ये हमको आए दिन परेशान कर रहे हैं, इसका क्या करें? एस जयशंकर साहब ने कहा कि भाई देखो, आपका मामला है, अपने तरीके से निपटो। हमारा मसला था तो हमने तो एयर स्ट्राइक कर दी थी, बाकी आप जानो। अगले दिन ईरान ने एयर स्ट्राइक कर दी। आपने सुना होगा, पाकिस्तान के बलूचिस्तान में ईरान ने मिसाइल्स दाग दिए थे। वो मसला मैंने एक वीडियो में कवर किया हुआ है। चलो साहब, वो भी एक चीज़ निपट गई। अमेरिका ने कहा भाई तीन चीज़ें हो गई, इसराइल के जरिए उकसा लिया इनडायरेक्टली, उधर रेड सी में डिस्टर्बेंस पैदा कर लिया, इधर इंडिया से भी कहा था उसने अमेरिका ने कि भाई तुम्हारे शिप्स पर यह हमला कर रहा है तो तुम भी इस युद्ध में कूदो और जवाब दो हूती को। इंडिया ने कहा भाई हम देख लेंगे, तुम टेंशन मत लो। इंडिया ने अपने हिसाब से बात कर ली। अब क्या हुआ, jordan की बात है, ये दो दिन पहले की बात है, मुझे ये किस्सा बताना था इसलिए बैकग्राउंड पूरा बताना पड़ गया। दो दिन पहले jordan में, इसराइल के बगल वाला ही देश है jordan, jordan में अमेरिका के तीन सोल्जर्स को एक ड्रोन अटैक में मार दिया गया। अमेरिका का वहां बेस बना हुआ है छोटा सा, उसमें अमेरिका के तीन सोल्जर्स मारे गए। अमेरिका ने कहा कि भाई देखो ये सोल्जर्स हमारे ईरान ने मरवाए हैं। ईरान ने कहा भाई हमने कैसे मरवाए? कि देखो तुम्हारा ग्रुप है ना हिजबुल्लाह, हाँ हाँ, इसी हिजबुल्लाह का एक और ग्रुप है छोटा सा, कातिब हिजबुल्लाह, उसने हमको धमकी दी थी कि USA पर हमला करेंगे या, या USA के सोल्जर्स पर हमला करेंगे, देखो उसी ने किया ये। फिर कातिब हिजबुल्लाह सामने आया, वही लेबनान वाला जो ग्रुप है हिजबुल्लाह, उसी का एक छोटा सा ग्रुप है कातिब हिजबुल्लाह, ये सीरिया, इराक, लेबनान कई जगह फैला हुआ है। इसने कहा कि देखो भाई हमने जो आप पर अटैक करने का विचार बनाया था वो अभी सस्पेंड कर दिया है, मतलब टाल दिया है, हम आप पे बाद में अटैक करेंगे, लेकिन ये जो अटैक हुआ है ये हमने नहीं किया है। बाइडेन साहब सामने आ गए, बाइडेन साहब ने कहा कि देखो भाई ऐसा है, ये अटैक तुमने ही किया है और अब ईरान को इसका हर्जाना भुगतना पड़ेगा। ईरान कह रहा है कि भाई जब हमने कोई ऐसा कुछ किया ही नहीं है तो हमारे पीछे क्यों पड़े हुए हो? यूएस कहता है कि भाई देखो हर्जाना तो भुगतना पड़ेगा। फिर ईरान ने भी कह दिया है कि अगर ईरान के ऊपर कोई खतरा आया तो फिर हम भी देख लेंगे। मतलब ये ईरान को इस तरीके से उकसा रहा है कि कैसे भी ईरान अपना आपा खो दे और कोई ना कोई कहीं ना कहीं अटैक कर दे। और जहां ईरान ने अटैक किया वहीं ईरान को ऐसा दबाएगा USA कि छोड़ेगा नहीं, हमेशा के लिए युद्ध में धकेल देगा। USA चाहता है युद्ध होता रहे, खुद डायरेक्टली नहीं आएगा, अपने चमचों को आगे करेगा। वेस्ट एशिया में इसके चमचे कई सारे, उन्हें आगे करेगा। ये यूएस की प्लानिंग है। अगली प्लानिंग क्या रहेगी, वो रहेगी चाइना। USA के तीन ही बड़े दुश्मन हैं, ईरान, चाइना और रशिया। अगला दुश्मन है इसका चाइना। चाइना से अभी नहीं निपटेगा, चाइना से निपटेगा यूएस इलेक्शन के बाद, क्योंकि अगर ज़्यादा डिस्टर्बेंस पैदा कर दिया तो बाइडेन चुनाव हार जाएंगे। वैसे ही डोनाल्ड ट्रंप कह चुके हैं कि बाइडेन के होने से ही इतने सारे लफड़े हो रहे हैं और बाइडेन के कार्यकाल में ही अमेरिका के इतने सोल्जर्स मारे जा रहे हैं। उधर ट्रंप जो है बाइडेन को हराने का पूरा बंदोबस्त कर रहे हैं। तो बाइडेन को यह भी एक चिंता है कहीं उनकी पब्लिसिटी नेगेटिव ना हो जाए, इसलिए भी चाइना से उलझ नहीं रहे हैं, चाइना को थोड़ा होल्ड पर डाल रखा है। फिर देखना ये ताइवान को उकसाएंगे कि चाइना और ताइवान में कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाए, और हो सका तो साउथ कोरिया को भी लपेट लेंगे।
अगला केंद्र वो होगा, साउथ चाइना सी में डिस्टर्बेंस पैदा करो, वेस्ट एशिया में डिस्टर्बेंस पैदा करो, यूक्रेन के पास डिस्टर्बेंस पैदा करो, मतलब ब्लैक सी में जितने भी बड़े बड़े सी रूट्स हैं, चाहे ब्लैक सी हो गया, अमेरिका, एक चीज गौर करना, अमेरिका बड़े बड़े सी रूट्स को टारगेट कर रहा है। जैसे यूएस और यूक्रेन के पास बड़ा जो सी रूट था वो था ब्लैक सी, वहां से बहुत सारा अनाज और बाकी चीजें ट्रांसफर होती थी, दुनिया में एक्सपोर्ट और इंपोर्ट होती थी, उसको टारगेट किया। अब आ गया है Red Sea, Strait of Hormuz, Arabian Sea वाले इलाके में, यहाँ भी बहुत सारा माल इंपोर्ट और एक्सपोर्ट होता है, है ना, मेडिटेरेनियन सी से जाता है यूरोप की तरफ। और अगला टारगेट होगा साउथ चाइना सी, जहां पर ताइवान है। चाइना का 99% जो व्यापार है वो उसी सागर से होता है। अमेरिका हर उस सागर में डिस्टर्बेंस पैदा कर देगा जहां से दुनिया की सप्लाई होती है, जिससे कि दुनिया वापस घूम करके अमेरिका की तरफ देखने लगे। यह अमेरिका का लॉन्ग टर्म विजन है। अमेरिका शॉर्ट टर्म विजन में इंडिया को भी थोड़ा सा पीछे धकेलना चाहता है, क्योंकि इंडिया काफ़ी आगे आ रहा है और इंडिया किसी की सुन नहीं रहा। इसलिए अमेरिका ने उसका एक और चमचा है, चमचा तो थोड़ा बड़ा वर्ड है, उसे छोटा वर्ड में यूज़ नहीं कर सकता वीडियो में, उसको आगे कर रखा है, वो है पाकिस्तान। अमेरिका पाकिस्तान को कर रहा है सपोर्ट कि इंडिया को कैसे भी डिस्टर्ब रखो। इंडिया को हम चाहते हैं कि हमारे साथ रहे, लेकिन इतना ताकतवर ना हो जाए कि वो हमें ही ना पूछे। और इंडिया कह रहा है कि भैया हम देख लेंगे, हमें किसको पूछना है किसको नहीं पूछना, आप अपना काम करिए। अमेरिका की ये भी एक चिंता है, आप समझ रहे हैं। इन सब बातों पर हमें पैनी नज़र बना के रखनी होगी, क्योंकि हम इत्तेफाक से यूट्यूब जो चैनल चला रहे हैं, ये यूट्यूब भी अमेरिका का है, गूगल भी अमेरिका का है, माइक्रोसॉफ्ट भी अमेरिका का है। आधी से ज़्यादा कंपनियां जो सुबह से शाम तक हम देखते हैं सब अमेरिका की हैं। हमें अमेरिका से बचना है, चाइना वगैरह से नहीं। ये तो बच्चे हैं, चाइना कुछ नहीं है। और पाकिस्तान तो छोड़ो, वो तो कुछ नहीं है। पाकिस्तान पे ध्यान ही नहीं देना चाहिए। पाकिस्तान तो मज़े के लिए हम बात करते हैं उसकी कि भाई देखो कुछ हो रहा है तो ना, पड़ोसी घर में आग लग रही हो तो थोड़ा मज़ा ले लेते हैं हल्का फुल्का, वो वाली बात है। असली दुश्मन USA है। खैर, हम इस पर बात करते रहेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में।